मधुबनी से एक ऐसी घटना सामने आ रही है जिसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे, जहां मधुबनी में एक महिला की सिर कटी हुई लाश मिली है। मधुबनी जिला के भेजा थाना अंतर्गत रहुआ संग्राम पंचायत के रहुआ गांव के खेत से एक महिला की शव मिली है जिसकी सिर कटी हुई है। इस घटना को लेकर चारों तरफ अफरा तफरी मच गई। जैसे ही इस खबर की भनक लगी, घटना स्थल पर लोगों की काफी भीड़ जुट गई है। तो वहीं आपको बता दें कि इस महिला के संदर्भ में अब तक जानकारी नहीं प्राप्त हो सकी है कि आखिर ये महिला है कहाँ की। वैसे बता दें कि अनुमान के आधार पर लोगों का कहना है कि इस महिला की उम्र 35 वर्ष है। इस घटना की जानकारी मिलने से चारों तरफ सनसनी फैल गई है और घटना की जानकारी मिलते ही लोगों में काफी कौतूहल का विषय बन गया है कि आखिर ये महिला है कौन। तो वहीं लोगों में सिर कटी महिला की लाश को लेकर तरह-तरह की बातें हो रही है। सूचना पाते ही भेजा थाना पुलिस दल बल के साथ घटना स्थल पर पहुंची और सबको अपने कब्जे में लेकर शिनाख्त के लिए भेजा थाना पर रखा गया और सबको शिनाख्त के लिए आसपास के लोगों से पूछताछ की गई। अब तक इस लाश के संदर्भ में कोई भी पुख्ता जानकारी नहीं जुटा पाई है। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि प्रथम दृष्टया महिला के शव को देखने से पता चल रहा है कि महिला के हाथ को सबसे पहले बांधा गया और उसके बाद ये घटना की गई है। घटना के बाद से पुलिस लगातार तहकीकात में जुट गई है, आगे की कार्रवाई की जा रही है। थाना अध्यक्ष अरविंद कुमार ने बताए हैं कि सबकी शिनाख्त के लिए रखा गया है, इंतजार की जा रही है। मीडिया एवं सोशल मीडिया पर इस बात की खबर दी गई है। जैसे ही पता चलेगी वैसे ही इस घटना के संदर्भ में विशेष कार्रवाई की जाएगी। तो आपने देखा कि किस प्रकार की घटनाएं लगातार दिन प्रतिदिन घटती जा रही है। लोगों की जान की परवाह है या नहीं, लेकिन इस प्रकार के घटना से तो यही लगता है लोगों की जान की मोल अब रह नहीं गई है। मधुबनी में जिस प्रकार से सिरकटी महिला की लाश खेत में मिली है और अब तक इसकी शिनाख्त नहीं हो पा रही है, लोगों द्वारा तरह-तरह के इस लाश को लेकर के अनुमान लगाए जा रहे हैं। आप लोग भी कमेंट करके बताइए कि मधुबनी में खासकर इस प्रकार की घटनाएं मधुबनी किस प्रकार की पृष्ठभूमि की ओर जा रही है।